हेलो फ्रेंड्स एसके क्लासेस में आपका स्वागत है make sure that कि आपने इसका previous video जरूर देखा हो क्योंकि previous video में हमने देखा था कि group homomorphism क्या होता है और उसी topic पे based हमने example भी solve out किये थे make sure that कि आप वो video जरूर देखे link आपको description में मिल जाएगा तो आज की इस video में हम बात करने वाले isomorphism क्या होता है और isomorphism का हम definition देखेंगे और definition देखने के बाद मैं आपके सामने बहुत ही अच्छी examples लेकर रहा हूँ जिसे solve out करने पे समझने पे आपका isomorphism वाला जो concept बहुत ही बहतर तरीके से clear हो जाएगा तो suppose मान लीजे मेरे पास दो person है एक person है A और दूसरा person है B और इनके सामने मैंने कुछ एक job assign किया है मतलब एक object लाके रख दिया है और इनने क्या करना है वो जो objects रखे है उनको count करना है तो जैसी person A ने वो object को count करना start करा तो उसने ऐसे कहा 1, 2, 3, 4 and so on मतलब basically उसने English में numbering scheme करी और जो हमारे पास person भी है उसने क्या क्या जैसी object सो count करना start किया तो उसने कहा 1 कि बजाए उसने कहा 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 इस तरह के से उसने numbering scheme करी तो जो हमारा person A है उसने कहीं न कहीं English language यूज़ किया और जो person B है उसने कहीं न कहीं Hindi language यूज़ किया तो यहाँ पर जो मैंने उनको job दिये है counting वाला job basically जो job दिया है क्या वो दोनों को different jobs दिये जी पिल्कुल नहीं कहा different थी दोनों को job तो एक ही दिया है जो कि simply उन्हें करना है count ठीक है बट उनकी जो terminology है ना वो different different है क्योंकि person A ने English term यूज़ किया है और person B ने Hindi term यूज़ किया है counting के लिए तो उनकी terminology different है बट जो job है वो काम उनका एक ही है उसी तरह isomorphism भी ऐसे ही work करता है मतलब आपके पास इस time पे दो group होंगे suppose एक group है G और दूसरा group है G- ये जो दो group है मेरे पास इनके structures different होंगे मतलब इनकी terminology different होगी बट terminology different होगी बट अंदर जो काम कर रहे है जो उनका job है जो उनकी properties है वो कहें ना कहीं एक जैसी resemble करती है मतलब एक जैसी उनकी properties होती है बस इतना ही है तो यहाँ पर आपके पास दो भी जो group दिए गए है उसे हम कब कहेंगे isomorphism है जब उनकी terminology different हो मतलब उनके structure different हो उनका तरीका अलग हो बट अंदर की जितने भी properties है वो सारी की सारी सेम हो अगर नहीं समझ में आ रहा कोई बात नहीं है आगे हम definition देखेंगे और अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा तो एक और चीज़ में बताना चाहता हूं मै मैं एक चीज़ जरू observe करिए जब मैं class 12 में था तो यह term कहें ना कि मुझे देखने को जरू मिला था बट maths में नहीं मिला था यही term मुझे chemistry में देखने को मिला था वहां पर यह term था isomorphism अब isomorphism उस time पर हमको क्या बताया गया था कि आपके पास दो compound है सबोसे compound A compound B उनके structures अलग अलग है बट उनकी सारी properties सेम हैं ऐसे टाफ के compound को हम सिंप्ली केते हैं आई आईसो मॉर्फिसम इसे दो compound के बीच में क्या exist कर रहा है आई सो मॉर्फिसम है तो यह होता है आई सो मॉर्फिसम का मतलब आप यही समझे है उनकी structures different होने चाहिए elements different होने चाहिए terminology different होने च यह होता है इसकी properties ठीक है चलिए बढ़ते अभी इसके actual definition की तरफ तो यह है मेरे पास proper definition of isomorphism तो group isomorphism basically क्या होता है an isomorphism phi from g to group g- तो यहाँ पर isomorphism basically क्या है एक function है उस function को किसी denote किया गया है फाइस से denote किया गया है अब function है mapping होरी यह function को कहेंना कि mapping भी बोलते हैं और mapping जो होरी किनके बीच में होरी है एक group है g और दूसरा group है g bar पढ़ लेते इसको तो यह हमारे पास group है इनके बीच में होरी है mapping और इस mapping को किसी denote किया है फाइस से denote किया है अब यह जो मेरे पास फाइ है इसे मैं isomorphism कब बोलूँगा कब बोलूँगा जब यह isomorphism होना चाहिए one to one mapping मतलब one to one function होना चाहिए और साथी साथ में on to function भी होना चाहिए तिहाँ पर आपको दोची समझ में आ गई इस mapping को मैं कब बोलूँगा यह isomorphism है फिर्स तिंग जब यह one to one function होना चाहिए one to one function होना चाहिए और दूसरा कब बोलूँगा जब यही जी और जी डैश इनके बीच में क्या होना चाहिए on to mapping होनी चाहिए on to function basically वो होना चाहिए पहला उनके बीच में one one correspondence होना चाहिए मतलब 1-2-1 function होना चाहिए और दूसरा वो on to function होना चाहिए यह दो चीज़ है और आगे पढ़ते that preserves the group operation मतलब यह जो mapping है क्या करना चाहिए उनकी जो binary operation वो preserve करनी चाहिए और हमको पता है जो binary operation preserve करता है उसे हम क्या बोलते है homomorphism बोलते हैं इसलिए मैंने आपको बता रहा है homomorphism क्या होता है इसलिए प्रिवेस वीडिया आप देख सकता आपको समझ में आ जाएगा तो आप एक और condition मिल गया यह mapping क्या करनी चाहिए preserve the group operation binary operation को preserve करना चाहिए तो इस type के इस type के हम इसको क्या बोलते है इस type के mapping को हम क्या बोलते है group homomorphism बोलते है तो 5 आपका basically क्या होना चाहिए 5 is homomorphism यहाँ पर वही चीज़ बताइए that is 5 of a b is equals to 5 of a 5 of b जो की homomorphism का ही definition है सारी values के लिए true होना चाहिए जो की g के अंदर मौजूद है if there is an isomorphism from g on to g dash अगर कही पर दो group के बीच में isomorphism मिलता है तो हम उस time पर कहेंगे g and g dash are isomorphic और उनको कहीना के दिखेंगे g is isomorphic g is isomorphic to g bar ठीए उनको कैसे denote करेंगे g is isomorphic to g bar ऐसे denote करते है या फिर simply g is isomorphic to g bar ऐसा हम बोलेंगे बट कब बोलेंगे अगर दो group है मेरे पास g और g dash उनके बीच में अगर isomorphism exist होता है तो उनको हम simply क्या बोलेंगे g and g dash are isomorphic isomorphic है that means उनके बीच में definitely एक isomorphism पक्का exist करता है तहाँ पर आपको एक चीज़ अच्छे समझ में आ गई होगी कि group isomorphism किसे कहते है तो group isomorphism कहने कर एक ही फंडा है आपके पास एक पहली बात होनी चाहिए mapping जो कि g और g dash मतलब g bar दो group है दोनों group के बीच में एक होनी चाहिए mapping वह mapping कैसी होनी चाहिए first of all वह one to one होना चाहिए दूसरा वह on to function होना चाहिए और तीसरा वह binary operation preservation होना चाहिए that means वह mapping आपकी homomorphism होनी चाहिए अगर किसी भी function ने किसी भी mapping ने अगर यह तीन condition satisfy कर लिए ना तो उस type के function को हम simply बोलेंगे group isomorphism ठीक है और अगर किसी दो group के बीच में isomorphism exist हो रहा है तो उस time पे हम लोग क्या बोलते है जी is isomorphic to g par उस time पे ऐसा हम बोलेंगे आई होग गईस यहां पर आपको actual definition समझ में आ गई होगी कि group isomorphism होता क्या है तो चलिए अब बढ़ते कुछ example की तरफ ताकि आपको यह चीज़े और अच्छे समझ में आने लगे त दूसरा ग्रूप है जो पहला ग्रूप आप देख रहे हो यह जो ग्रूप है यह किसका है रियल नंबर का ग्रूप है और इसका जो बाइनेरी operation हो कौन से respect में simple अपना usual edition के respect में यह ग्रूप है दूसरा जो हमारे पास जी डैश यह ग्रूप है यह ग्रूप के अंदर elements कौ कौन सा ग्रूप है यह सिर्फ positive real numbers है मतलब इसके अदर सिर्फ positive real number negative real number इसके अंदर include नहीं किये गए positive real number include किये गए अंडर multiplication और यह multiplication के respect में एक group form करता है ठीक है तो पहला जो ग्रूप है हमारे पास वो simply कौन है वो हमारा set of all real numbers with respect to usual edition उसके respect में ग्रूप कर रहा है और जो हमारे पास group है जिसे जी डैश का है वो भी एक group है वो जो उसके अंदर के elements हमारे real positive numbers है और वो कौन से respect में multiplication के respect में वो भी एक group form कर रहा है यहां पे हमारे पास एक mapping दी गई है तो हमारे पास एक mapping है फाई जी टू जी डैश यह जो mapping हमारे पास है जिसको कैसे define किया गया y of x is defined by 2 raised to the power x इस form में इसको define किया गया हमें प्रूफ करना है यह जो mapping है यह कैसी mapping है isomorphic है मतलब हमारे इनके बीच में क्या show करना पड़ेगा कि g और g डैश के बीच में एक isomorphism exist करता है अब isomorphism basically क्या होता ह पहली condition क्या satisfy होनी चाहिए वो one to one function होना चाहिए दूसरा मैंने आपको क्या बताया था दूसरा वो on to function होना चाहिए और तीसरा सभी का प्यारा जो किया है वो homomorphism होना चाहिए मतलब group homomorphism होना चाहिए अगर किसी mapping ने यह तीनों condition satisfy कर लिए तो उस type के mapping हम क्या बोलते है isomorphism तो यहां पर मुझे शो करना है कि यह जो मेरे पास group है यह जो mapping है यह mapping isomorphic है मतलब यह जो मेरे पास दो group है जी और जी यह दो group आपस में कैसे isomorphic है that means यह जो function है मुझे प्रूफ करना पड़ेगा कि इनके बीच में एक isomorphism exist करता है मतलब एक mapping exist करती है moreover mapping के तीन condition satisfy करती है तो चलिए बढ़ते हैं इसके प्रूफ की तरफ तो सबसे पहले हम लोग जो प्रूफ करने वाले वो बताने वाले कि वो जो चीज है वो कैसी है one to one function है और one to one function mapping दिखाने का एक ही तरीका है क्या कहता है अगर आपने हमारे जो domain है g और co domain है g dash domain में से आप क्या करो दो element ले सिमिलरली यहां पर मेरे पास है एक दूसरा element वाई जैसी फाई के अंडर ऑपरेट होगा तो मुझे यहां पर कौन सा element मिल जाएगा five of y मिल जाएगा ठीक है तो यह कहना क्या चाहता है one to one का basically मतलब क्या होता है कि हर एक element के corresponding में एक unique image होगी ठीक है अगर मान लेते है कि यह क्या है हर एक element के corresponding में unique image होना चाहिए तो यहां पर एक से corresponding image five of x है वागे corresponding image क्यों है five of y मान लेते हैं अगर वो unique नहीं है that is five of x equals to five of y तो हमें उस time पर proof क्या करना पड़ेगा कि x और y definitely क्या है same है कभी भी अगर आपको one to one function proof करना है तो सबसे फिल आपको assume करना पड़ेगा कि मान लेते हैं मान लेते हैं कि वो जो हमारे पास यह elements है five of x और five of y यह दोनों चीज़े कैसी same है तो उस time पे हमें प्रूफ करना होगा कि x equals to y तो सबसे पहले हम लोग क्या माले बोलेंगे कि let हमने दू element ले लिए कहां से element ले लिए x, y दू element ले लिए हमने हमने हमारे group domain g से that means तो उसका जो image होगा five of x five of y यह दूने element कहां जाएंगे obviously group g dash में जाएंगे और हम one to one function प्रूफ करना है तो हमें क्या assume करना पड़ेगा सबसे पहले हम assume करेंगे कि five of x और five of y basically दूनों ही element कैसे same है और ऐसे में हम लोग प्रूफ करने वाले हैं कि x और y भी क्या होंगे same होगी यह हमारा claiming part होगा तो five of x basically जैसी मैं x को यह जो मेरे पास x है इसको जैसी में five के under operate करूँगा तो मुझे कौन सा element मिलेगा आप ही बताओ यहाँ पर mapping हमें दे रहा है हमारा पास mapping का rule है mapping का rule simply क्या कहता है आप कुछ भी मेरे अंदर put करो आपको two raise to the power x के form में वो element मि x को put किया तो मुझे element उसका image क्या मिलेगा two raise to x मिलेगा तो यहां पे मैं वही चीज़ लिग दूँगा, जैसे ही मैं image लोंगा x की, तो मुझे क्या मिन जाएगा? 2 raise to x मिल जाएगा जैसे ही मैं y की image लूँगा तो मुझे क्या मिल जाएगा 2 raise to y मिल जाएगा तो हमारा यहाँ पर assumption part क्या है हमने assume किया है 5 of x equals to 5 of y that means 2 raise to x equals to 2 raise to y यह दोनों part same हो जाएगे दोनों का base same है that means उनके power भी same होने चाहिए so x equals to y लो भाई सब यही तो हमें proof करना था तो यहाँ से हम एक चीज़ बोल सकते हमारा जो phi है जो mapping है वो function g से लेके g dash यह mapping कैसी हुई यह one to one mapping होई तो हमने first part proof कर दिया है अब हमें proof करना कि यही mapping हमारी on to mapping भी होगी तो अभी हमें proof करना है कि हमारे पास जो mapping है जो कि g से लेके g dash की तरफ move कर रही है जो phi से denote किया गया है यह mapping है हमारी on to अब on to का मतलब क्या होता है कि आप co domain में से कोई भी element लो कोई भी element लो बहुत सारे element होंगे उसमें से कोई भी element ले लो और वो element के लिए आपको find करना है कि unique उसका pre image उसका प्री मेंज एक्जिस्ट होना चाहिए यह वो कहता है हर एक element क्रॉसपार्णिंग में क्या एक्जिस्ट होना चाहिए उसका pre image find out करना है अब हर element लेके तो दिखा नहीं सकते तो इसमें से कोई एक जनरल element ले लेते तो मान लेते हैं हमने element ले लिया suppose एक हमने x- बोलता हुम है, x- हमने एक general element ले लिया g- में से, ठीक है हमने क्या कि यहाँ पे एक element है x- हमने एक element ले लिया g- में से, अब हमारा job क्या है कि इस x- के लिए हमने एक element find करना है, कहां find करना है g के अंदर find करना है, say b, तो मुझे x बोल लेते हैं उसको say x, तो basically मुझे यहाँ पे क्या find करना है, मुझे find करना है x, मुझे एक element find करना है, जो कि कहां मौझूद होना चाहिए, g के अंदर present होना चाहिए, such that, जैसी ही मैं उसका image लूँगा, तो क्या मिलना चाहिए, मुझे x dash, x dash मिलना चाहिए basically, तो यह मतलब होता है on to का, तो on to के लिए basically क्या करना है, मुझे co domain से element लेना है, say x dash, और उसके लिए मुझे pre image find out करना है, बट आपको एक चीज़ पता है, कि जो हमारे पास group g dash है, उसके अंदर सारे element किस form में, 2 raise to the power x form में, हना सारे element कैसे form में, 2 raise to the power x form में, तो यहाँ पे जो x dash है मेरे पास definitely, यह कौन से form में होगा, 2 raise to the power x form में होगा, पर जरूरी नहीं कि वो x यह होगा, वो कुछ भी हो सकता है, 2 की power कुछ तो भी हो सकता है, सिंस हमारा जो element x dash वो g dash के अंदर बिलॉंग कर रहा है, और g dash के अंदर सारे element कैसे है, 2 की power में है, 2 की कोई तो भी power में है, सारे element इसी form में है, तो मैंने एक element लिया x dash, जो कि again किस form में देखेगा, 2 raise to the power m के form में देखेगा, अब आप मुझे बताओ, मैंने एक element लिया x dash, और वो x dash कोई है, 2 raise to the power m है, तो मुझे तुम बता सकते हो कि मैंने कौन सा element यहां पे लिया होगा, such that जैसी मैंने इसको 5 के अंदर operate किया, मुझे मिला 2 raise to m, थोड़ा सोचो, जैसी मैंने x को लिया, तो उसकी image क्या मिलीगी 2 raise to x मिलीगी, तो बता हो मुझे मैंने g में से कौन सा element लिया होगा, कौन सा element लिया होगा, अगर suppose मैंने यहां पे m लिया रहता, तो उसकी image क्या मिलती मुझे 2 raise to m मिलती, तो मुझे यहां पे basically क्या find करना था, element find करना था, जो कि कहा present होना चाहिए, जी के अंदर present होना चाहिए, we have to find element such that which is present in g, such that which satisfies this condition, ठीक है, तो हमने वह ऐसा m find out कर रही है, यहां पे मैं एक ही चीज़ बूलना चाहता हूँ, कि हमें यहां पे find करना था, जो की element क्या है, this implies that there exist m, एक m exist करता है, कहां exist करता है, वह m exist करता है, जी के अंदर, जैसी मैं उस m का image लूँगा, जैसे कि phi of m लूँगा, तो मुझे क्या मिल जाएका, 2 raise to m मिल जाएगा, यहां पे मैंने क्या किया, code domain में से एक element लिया, जो की है 2 raise to m, और इसके लिए मैंने pre image find करी, जो की कौन है, m है, उसके लिए मैंने pre image find करी, such that जैसी मैंने m का image लिया, तो मुझे क्या मिल गया, 2 raise to m मिल गया, यहां पे आपको एक चीज़ समझ में आ गया होगा, कि मैं जो भी element do code domain में से, definitely उसके लिए हम element find out कर सकते है, domain में से, तो यहां पे आपको एक चीज़ समझ में आ गई होगी, कि यह function कैसे on to बना, यहां पे जो हमारी mapping है, 5G से लेके g dash, यह mapping कैसी है, on to function है, तो हमें यहां पे प्रूफ करना था कि g और g dash, यह दोनों कैसे isomorphic है, that means वहां पे का isomorphism exist होना चाहिए, तो isomorphism के लिए जो mapping है, उनका rule उन्होंना question में already दे रखा है, जो कि 2 raised to the power x, हमें प्रूफ करना यह isomorphism है, तो हमें सबसे पहले प्रूफ करना था कि 101 होना चाहिए, दूसरा हमें प्रूफ करना था वह on to होना चाहिए, क्योंकि पहले दो condition हमने प्रूफ कर दिये, और last condition बसता है, हमें यह आप प्रूफ करना है कि वह जो mapping है, वह homomorphism है, अब homomorphism क्यों होता है, बहुत ही चोटा सा concept है, मैंने विडियो भी बना रखते हैं आप चाहिए तो देख सकते हैं, यह homomorphism है, तो homomorphism के लिए basically fundak क्या है, आप दो element ले लो, domain में से ठीक है, और यह condition hold होनी चाहिए, five of a dot b is same as five of a dot five of b, ठीक है, अब आपको पता है, a और b element कहा है, जी के अंदर है, अगर मैं a dot b बोलता हूँ, यह dot जो है binary operation है, यह किसका binary operation है, जी का है यह जी डैश का है, क्योंकि दोनों जी के अंदर मौझूद है, तो यह जो binary operation है, यह जी का ही है, तो five of a dot b, यह जो आप dot देख रहे हो, यह किसका, जी का binary operation है, और जैसे ही मैं यहाँ पर जो dot देख रहे हो, तो five of a कहा आ जाएगा, जैसे ही आपके पास, यह suppose g है, यह आपके पास g- है, a की image आपने यहाँ पे ली तो आपको मिल जाएगा, five of a, b की image लोगे तो आपको यहाँ पे मिल जाएगी, five of b, तो five of a, five of b कहीं नहीं कहीं जी डैश के अंदर मौझूद है, जी डैश के अंदर present है, तो यहाँ पे जो binary operation यह कौन सा है, जी डैश का binary operation है, तो मुझे यहाँ पे यह उसको प्रूफ करना है है, homomorphism है, that means we have to prove this, five of a dot b, बट हमारा जो जी का binary operation वो कौन है, addition है, that is, five of a plus b is equal to five of a dot, किसका binary operation जी डैश का, बट यहाँ पे जो हमारा group two है, उसका binary operation कौन है, multiplication है, यहाँ पे आजाएगा, multiplication, five of b, यह condition मुझे प्रूफ करनी पड़ेगी, सारे values के लिए, जो की g के अंदर मौझूद है, मतलब हम जनरल element लेके दिखा सकते हैं, तो यहाँ पे मुझे अगर homomorphism प्रूफ करना है, तो मुझे यह वाली condition प्रूफ करनी पड़ेगी, तो यहाँ पे हम प्रूफ करने वाला है कि हमारा जो mapping है, g से लेके g टैश, इसे हमें प्रूफ करना है कि यह homomorphism है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, कोई भी दो element ले लेते हैं, let a और b हमने domain में से दो element ले लिए, अब लेने के बाद हमें क्या करना है, consider करेंगे हम phi of a plus b, यह element को consider करेंगे, तो a plus b हमारे पास, तो जैसी मैं इन दून element का, a plus b का image लोंगा तो मुझे क्या मिल जागा, image का जो हमारे पास rule है, function का rule है, वो तो यहाँ पर define कर रखा है, तो हमें by using this function rule, तो हमें क्या मिल जागा, 2 raise to the power x, मतलब जो भी अंदर element है, यहाँ पर आजाग 2 raise to a plus b, तो इसको मैं ऐसल करता हूँ, 2 raise to a into 2 raise to b, लिख सकते हैं, और 2 raise to a कही न कही 5 of a होता है, उसी का तो यह image है, 2 raise to b, कहीं न कहीं 5 of b, उसी का तो image है, यह multiplication यहाँ पर आ गया multiplication, तो मैंने यहाँ पर proof क्या कर दिया, 5 of a plus b is equals to 5 of a into 5 of b, जो कि मैंने कोई भी दो element, random elements कैसी भी element ले लिए, तो उनके लिए element क्या हो रहा है, यह condition true हो रही है, यहाँ पर मैंने प्रूफ कर दिया है, कि यह जो मेरे पास mapping है, यह mapping कैसी है, यह एक homomorphism है, ठीक है, तो I hope guys, आपके यहाँ पर तीनो कंडिशन समझ में आ गए होंगे, कि कैसे मैंने प्रूफ किया है, कि वह function one to one है, on to है, homomorphism है, तीनो कंडिशन सैटिस्फाइ कर रहा है, that means, हम यहाँ पर हम बोल सकते है, कि यह जो मेरे पास mapping है, G से लेके G डैश, इसे mapping को हम क्या बोलेंगे, इसे हम बोलेंगे isomorphism, तो यहाँ पर isomorphism exist कर रहा है, तो यह जो दो group है मेरे पास, इन दोनों group को हम लोग क्या बोलेंगे, अगर यह isomorphism है, that means, G and G- are isomorphic, कि दोनों ही group कैसे isomorphic है, मतलब उनकी जो elements है, उनकी जो structure है, वो different different है, terminology different different है, बट सारी उनकी properties same है, कि यह चीज़ हमें कहती है, तो G और G- दोनों ही group कैसे isomorphic है, मतलब लगबक same है, तो यहाँ पर हमने example number one देखा है, बट मुझे नहीं लगता है, कि example number one sufficient होगा इस topic को explain करने के लिए, इसलिए मैंने एक और वीडियो बनाया है, और उस वीडियो के अंदर हमने 5 important interesting examples देखे है, isomorphic topic based पर, आप make sure that कि आप वीडियो जरूर देखे, ताकि आपको यह चीज़े और बेतर तरीकी से समझ में आई, आपको link description में मिल जाएगा, अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो वीडियो का like करे, अगर आप चाहते कि मैं ऐसे वीडियो और बहनाओ तो चैनल को subscribe करे, मिलते हम next video में